हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। अबे हो बढ़िया तो लाइक करो ना यार, दबा दो लाइक का बटन दबाओ, शेयर का दबाओ, सब्सक्राइब का दबाओ, ये तुम्हारे दबाने के लिए ही है, दबा दो बेहिचक, जितना ज़्यादा दबा सकते हो। चैनल को बड़ा करो, लाइक शेयर सब्सक्राइब प्रेस करो। कमेंट सेक्शन दिख रहा है ना तुम लोग को, तो देखने के लिए नहीं है, जाओ और कमेंट करो यार, कुछ तो कमेंट करो। तो आ जाओ चलते हैं सीधा पिछले एपिसोड पे, जो कि काफ़ी शानदार था वीडियो लोग। पिछला एपिसोड में लोगों ने देखा हुआ होता है कि जो यान थंडर के साथ फाइट कर रहा था, हार्ट ऑफ थंडर के साथ। 80 प्लस बोर्ड जॉन ने झेल लिए होते हैं, लेकिन जॉन की जो बॉडी की हालत हो गई होती है अब हो चुकी होती है एक्सट्रीम लेवल पर खस्ता। लेकिन जॉन पहुंच चुका होता है अपनी लिमिट पर, बट जॉन के पास होता है ओरिजिन गॉड क्लोन, उसकी ब्लड ड्रॉप को जॉन निकालता है और उसे अब्जॉर्ब कर लेता है। जैसे जॉन की बॉडी की हालत और बुरी हो जाती है, लेकिन तभी हम देखते हैं ओल्ड झान चचा कहते हैं, ओए चुतिए, हम तुमको सोने का लोटा पकड़ा दे, तुमको मांगनी फिर भी भीख ही है, गोल्डन मिस्टियस आर्ट चलाओ ना बे। जॉन गोल्डन मिस्टियस आर्ट चलाता है और ये खून पच जाता है, जोयान बच जाता है, इतिहास नया रच जाता है। लेकिन फिर हमने देखा हुआ होता है कि हाउतियान थंडर जोयान के ऊपर और अटैक करती है, जोयान और ब्लड अब्जॉर्ब करता है, और ऐसे ऐसे जॉन ने टेन ड्रॉप्स को अब्जॉर्ब किया था और जोयान ने इस हाउतियान थंडर के वोल्ट्स को झेलकर अपनी बॉडी को भी एक स्ट्रॉन्ग बना लिया था। दूसरी तरफ जो लेजी होती है वो ये देखकर अब उदास हो रही होती है कि जोयान ने वास्तव में इस टेस्ट को पास कर लिया, लेकिन जियो यान यहाँ नहीं रुकता, बल्कि वो तो थंडर से कह रहा होता है मोर, थोड़ा और आने दो। जो देखकर हाउतियान थंडर भी एक पल के लिए चौंक गया होता है, क्योंकि भाई उसके पास जो एनर्जी थी वो लिमिटेड थी। आखिरकार वो भी थक गया भाई, बहुत टाइम से यहाँ पे कैद है, एनर्जी का कोई सोर्स है नहीं। बट जॉन की रिक्वायरमेंट और रिक्वेस्ट पे वो आखिरकार टेन लाइटिंग थंडर वोल्ट जॉन की तरफ शूट कर देती है। देन हम देखते हैं कि शूट करने के बाद जॉन उन्हें आसानी से झेल लेता है। लेजी यहाँ से चली जाती है और डोंग हाईवान लेजी को देखता है तो तुरंत ही कहता है क्या हुआ। जो देखा लेजी तुरंत ही कहती, तुम यहीं बैठो और उसके आने का इंतजार करो और उसके साथ जश्न मनाना। जो देखकर डाइवान डोंग हाईवान कहते नहीं नहीं मैं, मैं तो तुम्हारे साथ चलना वाला हूँ ना, हम कहाँ चल रहे हैं। जो देखकर लेजी तुरंत ही कहती दूसरे हार्ट ऑफ थंडर को ढूंढने जो मेरा होगा और किसी का नहीं। जो देखो डोंग हाईवान कहता है ठीक है चलो। दूसरे ये जो प्रिजनर्स होते हैं वे सभी ऊपर पहुंच गए होते हैं, जहाँ पे जोयान आराम से क्रॉस लेग बैठा हुआ होता है और थंडर बोल्ट्स को अब्जॉर्ब कर रहा होता है। साथ ही ये जोयान को जैसे ही देखते हैं तो इनकी फटकर फ्लावर पॉट हो चुके होते हैं और एपिसोड मैंने वहीं एंड कर दिया होता है। तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। आओ देखते हैं इस एपिसोड में क्या होगा। तो इस टाइम पे जोयान के सामने जो है सभी प्रिजनर्स होते हैं ये हाउतियान थंडर के कारण हैवीली इंजर्ड हो गए होते हैं। वे सभी बिना किसी हिचकिचाहट के तुरंत यहाँ से भाग जाते हैं और जान इनके पीछे हटने वाली फिगर को देखता है तो तुरंत ही अपनी भौहें चढ़ाकर कहता है क्या वे सभी यहाँ के पापी लोग हैं, लेकिन मैं इनसे पहले क्यों नहीं मिला। इनमें से अधिकांश लोग इमॉर्टल लेवल तक पहुंच चुके हैं। ऐसा लगता है कि थंडर प्रिजन हॉल अन्य प्लेसेस को हाइड करता है जहाँ पे स्ट्रॉन्ग कैदियों को छिपाया जाता है या कैद किया जाता है। क्या ऐसा हो सकता है कि वे बाहर से आ गए हों। जॉन इसके अलावा और कुछ नहीं सोच सका होता। हालांकि थंडर प्रिजन हॉल के ऊपरी फ्लोर के पास आना रिस्ट्रिक्टेड था क्योंकि यहाँ पे हाउतियान थंडर खुद मौजूद थी, लेकिन अब जब हाउतियान थंडर को जॉन ने ले लिया था तो ये प्लेस पूरी तरीके से खाली था और अगर वास्तव में जॉन ने इन लोगों को दबाने वाली चीज को छीन लिया तो फिर इन लोगों को कंट्रोल करना मुश्किल होगा। आखिरकार जॉन को अभी भी इसके लिए कोई ना कोई व्यवस्था करनी ही होगी, हालांकि भले ही उसे इससे निपटना ना पड़े। क्वीन आखिरकार कोई ना कोई तरीके तो सोच ही लेगी, लेकिन चूंकि यह आसानी से और सहजता से किया जा सकता है, जॉन अभी भी इसे शुरू से अंत तक पूरी तरीके से खुद ही करने के बारे में सोच रहा होता है। इसलिए जॉन अपनी हथेली को थपथपाता है और डॉग आई जमाई लेते हुए बाहर आती है, लेकिन बेचारे के पास कोई ऑप्शन भी नहीं था क्योंकि जॉन ने बुलाया था तो उसे आना ही पड़ेगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि जो डॉग आई होता है वो तुरंत ही अपनी एजोलाइट से पूरे थंडर प्रिजन हॉल को कवर कर लेता है और एक स्ट्रॉन्ग सप्रेसिंग फोर्स आसपास के एरिया को घेर लेती है। और जिन लोगों ने पहले सोचा था कि वो आखिरकार अब आराम से रह सकते हैं, उन्हें इस टाइम पे एक स्ट्रॉन्ग पावर का एहसास होता है जिसने लगभग उन्हें बेदम कर दिया होता है। उन्हें यह भी महसूस हुआ होता है कि पिछली डिवाइन थंडर ज्यादा आरामदायक थी, कम से कम बिना किसी घटना के उनके ऊपर अटैक तो नहीं करती थी, लेकिन ये रिस्ट्रिक्टेड फॉर्मेशन ऐसा लगता है कि ये सीधे तौर पर उनकी पावर को सप्रेस कर देती है। दूसरा हाउतियान थंडर को पाने के बाद जॉन की पावर में कोई भी बदलाव नहीं हुआ था। अब जबकि जो यान की पावर एम्परर इमॉर्टल लेवल के फोर्थ स्टेप पर पहुंच गई थी, जो यान की ओरिजिन पावर के साथ ही साथ बर्ड कोई भी जॉन की बॉडी के अंदर आ गई थी, इसीलिए अब जोयान का फिर से ब्रेक थ्रू होना अभी मुश्किल ही था। साथ ही जोयान अभी भी खास तौर पर महसूस कर सकता था कि फिफ्थ स्टेप उससे ज्यादा दूर नहीं था। साथ ही अगर एक्सट्रीम नॉर्थ पे जाते समय वहां पे जो ओरिजिन हार्ट है वो सेकंड रैंक की हार्ट ऑफ थंडर है, तो जैसा कि हाउतियान thunder, void destroying heaven thunder और उस थर्ड थंडर को मिलाकर जॉन अपने वॉइड मिस्टीरियस आर्ट को अपग्रेड कर सकता है। जिसके बाद जॉन यहाँ पे खड़ा हुआ होता है और थंडर प्रिजन छोड़ने वाला होता है, लेकिन तभी आवाज आती है, मास्टर एक मिनट रुके, यो हाइनेस अभी भी यहाँ पे कुछ छोड़ गए थे। जब जॉन जाने ही वाला होता है, जॉन के दिमाग में हाउतियान थंडर की आवाज आती है और जॉन के कदम रुक गए होते हैं और वो चारों ओर घूमता है, लेकिन उसे कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं दिखाई दे रहा होता। तभी हाउतियान थंडर तुरंत ही कहती, खोपड़ी की झोपड़ी के ऊपर मास्टर। जो सुनकर जोयान सिर ऊपर की तरफ उठाता है तो चारों तरफ केवल अंधेरा ही अंधेरा देखा जा सकता था, जिसे देखकर जॉन आंखें सिकोड़ लेता है और फिर धीरे धीरे जॉन की बॉडी हवा में ऊपर उठने लगती है। करीब जाने के बाद जॉन देख सकता था कि इस अपर फ्लोर पर एक छोटा सा स्पेयर रखा गया था। इसकी बनावट से आप देख सकते थे कि ये स्पेयर एकदम अबनॉर्मल था और इस स्पेयर ने जोयान को अपनी डिस्ट्रॉय हो चुके थंडर स्टॉर्म स्पेयर की याद दिला दी होती है, जो जॉन के पसंदीदा वेपन्स में से एक था। और ऐसा लग रहा होता है कि ये जो स्पेयर है बिल्कुल उसी की तरह है जो थंडर पावर को कंडेंस करता है और काफी प्रीसियस मूवमेंट पे खतरनाक झटका एनिमी को दे सकता है जो काफी स्ट्रांग होगा। जिसके बाद हाउतियान थंडर तुरंत ही कहती, मास्टर इसका नाम डिजास्टर है जो योहानिस ने इसे दिया था। हाउतियान की आवाज काफी ज्यादा तेज होती है और जॉन इसे आराम से सुन सकता था, लेकिन इतना बोलने के बाद वो कुछ भी नहीं बोलती। दूसरी तरफ जॉन तुरंत ही कहता है, डिजास्टर, ये काफी दबंग नाम लगता है। और जॉन उस छोटे से स्पीयर को उठा लेता है। उससे वास्तव में से आने वाले औरे को महसूस किया जा सकता था। साथ ही जॉन ने जैसे इसे पकड़ा हुआ होता है, जॉन के हाथों में झुनझुनी महसूस हो रही होती है और इससे पहले कि वो डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पीयर को पकड़ पाता, उसकी स्पीड इतनी तेज होती है कि जो यान ने कोई भी रिएक्शन नहीं किया होता और वो जॉन की आंखों के सामने गायब हो गया होता है। जो देखकर जॉन की आंखें सिकुड़ जाती है और वो सिर नीचे करते हुए कहता है, क्या चीज है ये? वो देख सकता था कि उसके पेट में एक खूनी छेद हो रहा है, हालांकि ये छेद तुरंत ही ठीक भी हो गया होता है। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है, क्या इस स्पीयर के अंदर खुद की एक सोल है? जॉन काफी हैरान होता है, आखिरकार ये कुछ ऐसा था जिसकी जो यान को उम्मीद नहीं थी। जिसके बाद जॉन की स्पिरिचुअल पावर चारों तरफ फैल जाती है, लेकिन जॉन अभी भी इस स्पीयर की जगह को लोकेट या कि ढूंढ नहीं पा रहा होता। साथ ही जॉन को पता था कि ये लिटिल स्पीयर अभी भी इसी जगह पर है, लेकिन इसकी स्पीड बहुत तेज है और इसका अटैक उससे भी ज्यादा तेज, इसीलिए जॉन को नहीं पता था कि यह कहाँ छिपा हुआ है। तभी जॉन के पीछे black gold martial god wings appear होते हैं और जॉन तुरंत ही कहता है, मैंने तुम्हें ढूंढ लिया। और ऐसा कहते हुए जॉन सीधा ही साउथ ईस्ट कॉर्नर पे चला गया होता है, जहां पे डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पीयर वास्तव में होता है, जिसे जॉन ने पकड़ा होता है और जॉन के हाथ में पूरी तरीके से एक चुभने वाला दर्द फैल गया होता है। पूरी हाथ में थंडर बोल्ट साइन हो रहे होते हैं, यहाँ लग रहा होता है कि खून और मांस फट जाएगा। जिसके बाद ये डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पीयर एक बार फिर गायब हो जाता है। इसकी स्पीड जॉन की उम्मीद से भी ज्यादा तेज होती है। ये उतना नॉर्मल वेपन नहीं लग रहा होता जितना ज्यादा ये दिख रहा होता है। यहाँ तक कि जॉन के एट मिस्टीरियस बाहुआंग रूलर से भी ज्यादा हैरत अंगेज था। ये जॉन की उम्मीद से भी ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी था। एट बाहुआंग रूलर को छोड़कर दूसरा यह वेपन ऐसा था जिसने जॉन के इंटरेस्ट को जगाया था। जॉन के पास फाइटिंग्स वेपन्स की काफी ज्यादा कमी थी। इसके अलावा इस छोटे स्पीयर का जो इफेक्ट था अपने आप में साफ था। बाहुआंग रूलर का यूज हार्ट ऑफ फ्लेम के साथ किया जा सकता है और डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पीयर का यूज हार्ट ऑफ थंडर के साथ किया जा सकता था। और यह वास्तव में वो चीज है जिसकी जो यान के पास सबसे ज्यादा कमी थी। जो यान तुरंत ही कहता है, दिलचस्प। जॉन की स्पिरिचुअल पावर के तहत भले ही बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा तेज हो, अगर ये रुकता है तो जॉन इसकी लोकेशन को समझ सकता था। जिसके बाद फिर जो यान की बॉडी बाहर की तरफ निकल जाती है। साथ ही पीक का जो फ्लोर होता है बहुत बड़ी जगह में अचानक ही आवाजें आने लगती हैं। जॉन की स्पीड दे दनादन तेज हो रही होती है। वो डिजास्टर स्लिपिंग स्पीयर के पीछे भाग रहा होता है और ये स्पीयर हमेशा ही जॉन के सामने चौक आ, डॉच करके जॉन को चौंकाते हुए बाहर चला जा रहा होता है। जो देखकर जॉन तुरंत कहता है इसे पकड़ना तो वाकई मुश्किल है। इस मामले में हम केवल एक ही रास्ता सोच सकते हैं। जॉन तुरंत कहता है clone, Juchi clone, soul eater clone, origin clone. अब यहाँ कुल चार फिगर होती हैं जिसने डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पीयर को घेर लिया होता है और इसके ऊपर पकड़ने के लिए आगे बढ़ना शुरू कर दिया होता है। जॉन के चारों क्लोन इधर उधर बिखरने के लिए मजबूर हो चुके होते हैं जब डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पीयर भी आखिरकार रुक जाता है और जॉन तुरंत ही इसकी लोकेशन को लॉक कर लेता है। जब तक उसे भागने का पैटर्न मिल जाता है वो उसे पकड़ सकता है। डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पीयर बेहद तेज था और जब भी जॉन इसे छूने वाला होता ये फायर थंडर बोल्ट में बदल जाता और उड़ जाता। साथ ही जॉन की फिजिकल बॉडी को भी नुकसान पहुंचा रहा था और इसकी जो पावर थी वो काफी हैरतअंगेज। हालांकि जोयान आखिरकार अपनी स्पिरिचुअल पावर के साथ इससे सामने हार मानने को तैयार बिल्कुल नहीं होता। साथ ही जॉन को इसके भागने के पैटर्न का भी पता चल गया होता है, जिसके बाद जॉन के चारों क्लोन एक साथ लॉक होते हैं और जॉन के हथेली में आखिरकार थंडर स्टॉर्म स्पीयर का हैंडल फंस चुका होता है, जिसके बाद जॉन इसे सक्सेसफुली पकड़ लिया होता है और जॉन खुश होते हुए कहता है आखिरकार मैंने इसे पकड़ लिया। जॉन काफी खुश हो गया होता है, लेकिन ये खुशी केवल एक छोटे ही पल के लिए थी और अचानक ही स्पीयर से एक वाइल्ड एनर्जी फूट पड़ती है और जिस हाथ से जोयान ने इस स्पीयर के हैंडल को पकड़ रखा था वो अचानक फट गया होता है। जो यान का हाथ कांपने लगा होता है और हाथ में तेज दर्द होने लगा होता है, लेकिन जॉन ने इस हाथ के स्पीयर को छोड़ना बिल्कुल भी सही नहीं समझा था। जॉन अभी भी इसे पकड़ के रखे हुए था। यह डिजास्टर स्पीयर पागलों की तरह जॉन के हाथ में संघर्ष कर रहा होता है, लेकिन अब जब यह पकड़ गया तो जो यान का छोड़ने का इरादा नहीं था और यह खुद को छुड़ा पा नहीं रहा था। हालांकि इसके द्वारा शो की जा रही जो थंडर पावर थी वो काफी पावरफुल थी, लेकिन जो यान जो यान की फिजिकल बॉडी किसी भी मामले में वेजिटेरियन नहीं थी, वो इसके सभी अटैकों को झेलने में क्वालिफाई थी। जॉन के हाथ में लगी हुई चोटों को उसने इग्नोर कर दिया होता है और अपनी थंडर पावर का यूज करके वो डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पीयर की तरफ दौड़ पड़ता है। यह पूरा स्पीयर जॉन के हाथों में संघर्ष कर रहा था, जबकि जॉन का हाथ घावों से ढका हुआ था, लेकिन स्ट्रॉन्ग ब्लड ने जो यान के चोटों को ठीक भी कर दिया था। ऐसा लग रहा था अब डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पीयर के लिए मुक्त होना आसान नहीं होगा। उसी समय सभी क्लोन जो यान की शैडो के साथ फ्यूज हो जाते हैं और डेमन गॉड का मार्क जॉन के फोरहेड पे साइन होता है और जो यान की बॉडी का ब्लड एनर्जी तुरंत ही स्ट्रॉन्ग लेवल पर पहुंच जाता है। और जॉन इस पे पकड़ को और स्ट्रॉन्ग करते हुए कहता है अगर आप नहीं चाहते कि मैं आपको सील कर दूं तो आपको मुझे मेरे साथ चलना चाहिए। अगर आप मेरे साथ नहीं चलते तो मैं केवल आपको सील ही कर सकता हूँ। जॉन के जो वर्ड होते हैं एकदम कोल्ड होते हैं, क्योंकि अगर इस स्पेयर के अंदर खुद की एक सोल थी तो ये जो यान के वर्ड्स को समझने में कैपेबल होना चाहिए कि जो यान ने क्या कहा। हालांकि स्पेयर ने सामने से जॉन को इग्नोर कर दिया होता और कोई भी जवाब नहीं दिया होता, जो देखकर जॉन डॉग आई को थपथपाता है। साथ ही जो यान के हाथ थपथपाते ही डॉग आई ऑब्वियसली बाहर आ गया होता है, क्योंकि उसे डर था कि जॉन उसे नाइन कॉफिन या फिर सोल सप्रेसिंग फ्लैग के अंदर डाल देगा। जिसके बाद जॉन तुरंत कहता है क्या इस स्पेयर को सील करने के लिए तुम्हारे पास कोई फॉर्मेशन है?
जो देखकर गोयान तुरंत ही कहता, मामू, के बात कर रहा है रे? ऐसी कौनो चीज ही ना है जिसको हम सील करना चाहें और सील ना हो। मास्टर गॉस सब कुछ कर सकते हैं। ये वैसे भी एक घटिया स्टार, घटिया सब वेपन है, इससे सील करना बहुत आसान है। मामू तू वेट कर, अपन अभी फॉर्मेशन बनाता है और इसको सील कर देता है और इसको इसकी औकात दिखाता है। डॉग आई का कॉन्फिडेंस साथ में आसमान पे, और ऐसा लग रहा होता उसे इस छोटे से स्पेयर में कोई इंटरेस्ट नहीं था। लेकिन इस स्पेयर को देखते हुए उसकी आंखें सिकुड़ी हुई होती है, जो देखकर जोयान तुरंत कहता है, क्या तुम इसे पहचानते हो? जो ने डॉग आई की आंखों में अजीब इंप्रेशन देखे हुए होते हैं, जैसे कि वो हैरान हो। जो देखकर डॉग आई तुरंत ही कहता है, आई मीन डॉग आई जो कि योहानस के पीछे रहा है, वो इस स्पेयर को कैसे नहीं पहचान सकता था जिसका यूज एक बार योहानस किया करते थे। जो देखकर जोन कहता है, ओह तो तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो। तभी डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पेयर से एक आवाज आती है, स्पिरिट प्रिजनर। जैसे कि जोयान ने उम्मीद की थी, आखिरकार ये अपनी लेजेंडरी वॉइस में कुछ तो कहता है। साथ ही साथ अगर इसके अंदर इतना स्पिरिचुअलिटी नहीं होता तो वो अपनी मर्जी से इधर उधर भागने में कैपेबल भी नहीं होता। तभी गोयान तुरंत ही कह रहे, डिजास्टर स्पेयर बहुत दिन हो गए तुम्हें नहीं देखा, की हाल चाल? तभी डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पेयर तुरंत ही कहता है, स्पिरिट प्रिजनर क्या तुम मौत की तलाश में हो? ये स्पेयर जो होता है वो सीधा ही जोयान के हाथ से छूटकर डॉग आई की आंख की तरफ बढ़ने लगता है। जैसे कि सीधा ही डॉग आई की आंख में घुसने वाला हो, तभी डॉग आई की बड़ी सी आंखों से एजियो लाइट निकलने लगती है और सीधा ही बड़ी बड़ी फॉर्मेशंस की एक पूरी की पूरी चेन बनने लगती है, जिसने डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पेयर को घेर लिया होता है। दूसरी तरफ स्पेयर ने अपनी पूरी स्पीड को स्ट्रॉन्ग कर दिया और ऐसा लग रहा होता है कि हर एक चीज पूरी तरीके से बेकार थी। साथ ही गोयान की जो फॉर्मेशन होती है उसमें इसकी स्पीड पूरी तरीके से बेकार लग रही थी। जिसके बाद गोयान तुरंत ही कहता है, ओए डिजास्टर स्पेयर, हमने इतने लॉन्ग टाइम से एक दूसरे को नहीं देखा, आप और मैं ना तो बड़े और ना ही छोटे, और अगर आप ऐसा ही करते हो तो मैं आपको मेरे साथ अब और खेलने नहीं दूंगा। साथ ही वो ऐसे डांट रहा होता है जैसे कि कोई सीनियर अपने जूनियर को डांट रहा हो। तभी बुम बुम बाम की आवाज के साथ फॉर्मेशन टूटने लगते हैं। हालांकि डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पेयर को कंट्रोल किया जा रहा होता है, लेकिन इसकी बॉडी में कंटिन्यू शॉर्टकट्स फैल रहे होते हैं और थंडरबोल्ट्स स्पेयर के चारों तरफ घूम रहे होते हैं। बहती हुई जो थंडर होती है इसने पूरे के पूरे स्पेयर को घेर लिया होता है और डॉग आई की आंखों में अटैक करना शुरू कर दिया होता है। दूसरी तरफ गोयान इसके सभी अटैकों को आसानी से रोक देता है, जैसे कि उसने सब कुछ पहले से ही कैलकुलेट करके रखा हुआ हो। जिसके बाद गोयान तुरंत ही कहता है, स्पेयर बहुत टाइम हो गया, लेकिन ऐसा लग रहा है कि तुमने कोई भी इंक्रीमेंट नहीं किया। साथ ही सबसे मेन रीजन तो यह है कि आपका दिमाग भी बिल्कुल भी अपग्रेड नहीं हुआ है, ज्यों का त्यों है, बिल्कुल छोटे बच्चे की तरह। इसलिए बस अपनी गलती एक्सेप्ट करो और मैं आपको माफ कर दूंगा। गोयान ने एकदम कमिटेड तरीके से कहा होता है। साथ ही उसका जो लहजा होता है वो काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट होता है। लेकिन ये बात भी सच थी कि उसके फॉर्मेशन के तहत डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पेयर मूव नहीं कर पा रहा होता। तभी जान कहता है, सब भूल जाओ गोयान, चूंकि ये नहीं चाहता तो हम इसे मजबूर नहीं करेंगे, आप इसे सील करने के लिए फॉर्मेशन का यूज करो, इसके बाद हम यहाँ से चलेंगे। जो सुनकर गोयान चुपचाप अपना सिर हिला देता है। जो देखकर डॉग आई तुरंत ही कहता है, थंडर स्पेयर देख, बीड़ू तू नहीं जाने का चाहता है तो मैं कुछ नहीं कर सकता। मेरा मास्टर बोला करने का तो करने का। दूसरी तरफ डॉग आई यहाँ पे काफी उदास होने का दिखावा करता है और ऐसे रिएक्ट करता है जैसे कि वो वास्तव में कोई स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन क्रिएट कर रहा हो। आखिरकार उसने भी जोयान के साथ कुछ चालबाजियां सीख ली थी और उसे पता था कि जोयान का क्या मतलब है, इसलिए वो बस जानबूझकर यहाँ दिखावा कर रहा होता है कि मैं अभी तुझे कैद करता हूँ, रुक जा साले। गोयान जिन फॉर्मेशन पैटर्न्स को क्रिएट कर रहा होता है उसकी लेयर्स धीरे धीरे उभर आई होती हैं और डिजास्टर स्पेयर को सील करना शुरू कर दिया होता है। जो देखकर डिजास्टर स्पेयर तुरंत कहता है एक मिनट रुके सोल प्रिजनर, क्या आप उसे अपने मास्टर के तौर पर रिकॉग्नाइज कर रहे हैं? क्या आपको शर्म नहीं आ रही? डिजास्टर स्पेयर जो सील होने के एक कगार पर होता है वो गुस्से में आ गया होता है। यहाँ तक कि सील होने से उसे बिल्कुल भी खुशी महसूस नहीं हुई थी। ये स्पष्ट तौर पर डॉग आई के फॉर्मेशंस को जानता था। एक बार टेक्निक से उसे फील कर दिया गया, सील कर दिया गया तो दस हजार सालों तक उसके लिए निकल पाना इंपॉसिबल होगा। जो देखकर डॉग आई तुरंत कहता है क्यों, क्या प्रॉब्लम है? आखिरकार मैं उसे अपने मास्टर के तौर पर रिकॉग्नाइज क्यों नहीं कर सकता? जो देखकर डॉग आई तुरंत ही कहता उसका ऑरा इतना वीक है, मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप एक महल के सामने आत्मा पढ़ कर सकते हैं। आखिरकार ये चींटी है ही क्या? सिपलेट स्लिप्टिंग स्पेयर तो एकदम गुस्से में होता है, उसके वर्ड सीधा के सीधा जो यान को नाराज कर रहे होते हैं। हालांकि बेचारे के वर्ड अभी बाहर आए ही थे कि तभी जोयान की बॉडी के अंदर से एक लाइट ग्लो होती है और हाउतियान थंडर बाहर आते हुए सीधा ही गुस्से से डिजास्टर स्पेयर को देखते हुए कहती है अपने शब्दों पे लगाम दो स्पेयर, वरना मैं तुम्हें अभी के अभी यहीं तबाह कर दूंगा। यह पूरी तरीके से एक ब्लैक फिनिक्स में बदल चुका होता है और जोयान के सामने अपेयर हो गया होता है बिना किसी इजाजत के, जैसे यह जोयान की बेइज्जती में गुस्सा हो चुका हो। जो देखकर डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पेयर शौक होते हुए कहता है हाउतियान थंडर, क्या तुम भी उसे अपने मास्टर के तौर पर पहचानते हो? क्या तुम्हें यह शर्म नहीं आ रही? जो देखा हाउतियान तुरंत ही कहता है बिल्कुल, आखिरकार मास्टर का रेइंकार्नेशन ही मेरा मास्टर बनने के लिए एक लौता क्वालिफाई पर्सन है, तो मैं उसे अपने मास्टर के तौर पर क्यों ना रिकॉग्नाइज करूं? हाउतियान थंडर की बात को सुनकर जो स्पेयर होता है तुरंत ही कहता है मास्टर का रेइंकार्नेशन, आप कहना क्या चाहते हैं? क्या आप ये कहना चाहते हैं कि ये पर्सन ये हमारे मास्टर का रेइंकार्नेशन है, है ना? डिजास्टर इस टाइम पे काफी ज्यादा हैरान होता है कि क्या क्या ऐसा हो सकता है। जिसके बाद वो जो यान की तरफ वो देखता है, तभी हाउतियान थंडर तुरंत ही कहती है हाँ यह हमारे मास्टर का रेइंकार्नेशन है और मुझे नहीं लगता कि दुनिया में कोई भी दूसरा ऐसा पर्सन है जो मुझे अपने सामने सरेंडर करा ले। क्या तुम इस बात पे विश्वास करते हो? जो सुनकर अचानक ही डिजास्टर स्पेयर को थोड़ा सा गलती महसूस होती कि क्या कर दिया मैंने। वो जियान की तरफ देखता है उसे दिल में पछतावा हो रहा होता है। वो तुरंत ही कहता है वो आ, आ, मा, master, I am sorry master, मैं मैं डिजास्टर स्पेयर हूँ, क्या आपको मैं याद हूँ? इस टाइम पे स्पेयर के जो वर्ड होते हैं एकदम बदल चुके होते हैं, एकदम शांत हो चुके होते हैं। जो देखकर डॉग आई तुरंत ही कहता है ठीक है ठीक है, नाटक करना बंद करो, योहानेस तुम्हारे पास ही थे और तुम इतने वफादार नहीं थे। मुझे डर है कि तुम शायद उन्हें पहले ही पहचान चुके थे, लेकिन तुम उनके साथ नहीं जाना चाहते और यही तुम्हारा लास्ट डिसीजन है, तो मैं तुम्हें सील कर दूंगा। डॉग आई यहाँ नाराज हो गया होता है और ये सिचुएशन एकदम एम्बैरसिंग हो गई होती है। तभी डॉग आई तुरंत ही कहता है, स्लिप्टिंग स्पेयर तुरंत ही कहता है, डॉग आई, डॉग आई बॉस, ये, ये तो गलत बात है ना, हम एक साथ लड़ते थे, एक दूसरे की टांग खींचते थे, क्या क्या आप ये सब कुछ भूल गए? वो डॉगाई को तुरंत ही पुराना टाइम याद दिलाने लगता है। जहां तक जो यान की बात थी, उसे गोयान की बात पर विश्वास किया होता है, क्योंकि हाउस यान थंडर पर कंट्रोल पाने के बाद जॉन को अच्छे से याद था कि इस थंडर ने उसे पहले ही रिकॉग्नाइज कर लिया था, तो फिर स्लिप्टिंग स्पीयर जॉन को कैसे रिकॉग्नाइज नहीं कर सकता था। तभी डॉगाई तुरंत ही कहता है, हाँ मुझे सब कुछ याद है, यहाँ तक कि हमने योहानिस के पकड़ से भागने की भी स्ट्रेटजी बनाई थी, मुझे ये भी याद है। गोयान के जो वर्ड होते हैं एकदम क्रूएल होते हैं, जैसे कि वो तो इस स्पेयर को अब सील ही करेगा, इसे नहीं छोड़ेगा वो। दोस्तों जॉन कहता ठीक है, मैं वास्तव में योहानिस का रेइनकार्नेशन हूँ, लेकिन मैं योहानिस नहीं हूँ और ना ही मैं आपका मास्टर। अगर आप मुझे फॉलो करने को तैयार नहीं है तो मैं आपको मजबूर नहीं करूंगा। जो सुनकर डिजास्टर इस पर एक पल के लिए रुककर जो यान की तरफ देखता है। तभी जॉन कहता ओए क्या देख रहा है? जो देख कर इस पर कहता है, ब-, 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 मास्टर मैं तैयार हूँ, मैं आपके साथ चलने को तैयार हूँ। जो देखकर जॉन तुरंत कहता मुझे फोर्सफुली कोई भी काम कराना पसंद नहीं, इसलिए अगर तुम चाहे हो तो मेरे साथ अभी से आ सकते हो और मुझे फॉलो कर सकते हो। जिसके बाद गोयान को जान आंख मारता है और गोयान सारे के सारे जो पैटर्न होते हैं तुरंत ही गायब कर देता है। और यहाँ गोयान की हंसी को सुना जा सकता था। गोयान तुरंत ही कहता है, देखो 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 मास्टर, इसके चेहरे का इंप्रेशन उड़ चुका है, ये कितना डरा हुआ लग रहा है। तभी जान तुरंत ही कहता है, चिंता मत करो, अगर तुम मुझे अपने मास्टर के तौर पर एक्सेप्ट करते हो तो मैं तुम्हें जरूरी दुनिया के लिए, आई मीन डॉग आई कहता है, तुम चिंता मत करो, अगर तुम मेरे मास्टर को एक्सेप्ट करते हो तो मैं तुम्हें दुनिया में हावी होने लायक बना दूंगा। गोयान एकदम खुश होता है, जैसे कि वो किसी ओल्ड मास्टर से मिला हो। तभी जान हाथ फैलाते हुए कहता है, फिर आ जाओ, और अपने हाथ को डिजास्टर स्पीयर की तरफ बढ़ाता है। और स्पीयर पहले से ही बहुत ज्यादा समझदार होता है, वो सीधे ही जॉन के हाथ में आ गया होता है और जॉन ने उसे कसकर पकड़ लिया होता है। साथ ही जॉन को महसूस हो रहा होता है कि इसके अंदर काफी स्ट्रॉन्ग थंडर पावर थी, लेकिन इस बार इसके अंदर से कोई रेजिस्टेंस जॉन को फील नहीं हुआ था। और अजीब बात यह थी कि जॉन ने अपने सामने के स्पीयर को देखा था जिसने उसे रिकॉग्नाइज नहीं किया था, लेकिन अब जब उसने इसे पकड़ा होता है तो वास्तव में जोयान और ये स्पेयर एक दूसरे को महसूस कर सकते थे। जिसके बाद जॉन अगले ही पल इस स्पेयर को तेजी से पकड़ते हुए हवा में फेंक देता और ये स्पेयर बस एक थॉट के साथ किसी भी डायरेक्शन में जा सकता था, अपनी डायरेक्शन चेंज कर सकता था और किसी की भी पकड़ से बच सकता था। हाउतियान थंडर भी इसके साथ मिक्स होती है और इसकी पावर हैरत अंगेज होती है। जॉन डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पेयर को देखता है। जॉन देख सकता था कि इस स्पेयर के साथ साथ हाउतियान थंडर भी अपनी डायरेक्शन को बदल रही थी। जॉन ने इस स्टॉर्म को देखकर यह तो समझ लिया होता कि थंडर स्टॉर्म स्पीयर से कई गुना ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। साथ ही जॉन ने थंडर स्टॉर्म स्पीयर का यूज किया था, इसलिए जोयान के लिए ये स्पीयर यूज करना एकदम फिट था। जहां तक डिजास्टर स्लिप्टिंग स्पीयर का होता है, वो वापस से उड़कर जोयान के पास आ जाता है और जोयान के चारों तरफ चक्कर लगाने लगता है, जैसे कि ये बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो। जो देखकर डॉग आई तुरंत कहता, क्या आप तुम खुशी के मारे नाच रहे हो? अभी तो तुम अपने मास्टर को इंजर्ड कर रहे थे। गोयान डिजास्टर लिफ्टिंग स्पीयर की उम्मीद भरी नजरों को देख सकता था। हालांकि वो बुद्धिमान था लेकिन बहुत ज्यादा स्मार्ट नहीं लग रहा था। जॉन वो बस देखने की कोशिश कर रहा होता है कि जो थंडर स्पीयर की चालें थी वो क्या इसके साथ यूज की जा सकती हैं और डिजास्टर लिफ्टिंग स्पीयर उन्हें फॉलो कर सकता है। जिसके बाद जॉन देखता है थंडर की डायरेक्शन को बदलना या किसी भी नई टेक्निक को यूज करना, लेकिन इस स्पीयर के पास पहले से ही अपनी खुद की स्ट्रेंथ है और ये डॉज करने से लेकर अटैक करने तक सब कुछ जानता है। इसीलिए जॉन को इस स्पीयर को ज्यादा कुछ सिखाने की जरूरत थी नहीं। जिसके बाद जोयान एशियन डिवाइन रियलम में पहुंचने के कुछ टाइम बाद तक टेन स्पिरिट किंग जो होते हैं जो फाइटिंग गॉड अलायंस में हार गए थे, आखिरकार वो लड़कते फुड़कते हेवनली मैंशन पर पहुंच गए होते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं डैम इट, इस क्वीन ने हमारी फॉर्मेशन डिस्ट्रॉय कर दी। वॉइड में बार्म होल को गलती से टेलीपोर्ट करना बहुत इंपॉसिबल है। कुछ वॉइड वॉर्म वॉइड को सील कर देते हैं और वो बिल्कुल भी ब्रेक नहीं हो सकती। मैं तो लगभग उनके द्वारा मार ही दिया गया था। ये वास्तव में बहुत घटिया है। अगर हमारी पावर में गिरावट नहीं हुई होती तो हम तो पूरे इस डिवाइन रियलम को ही बदल देते और डिस्ट्रॉय कर देते। निंगयाओ का जो चेहरा होता है एकदम बदसूरत होता है, इंप्रेशन काफी क्रूएल, ऐसा लग रहा होता है हेवन ह्यूमन मेंशन इस टाइम पे बहुत सारे रिसोर्सेज का यूज करके गया था जॉन को मारने के लिए, बट कुछ खास उखाड़ नहीं पाया था। साथ ही उनके फॉर्मेशन और पावर दोनों ही डिस्ट्रॉय हो चुकी थी, जिससे बेचारे बहुत ज्यादा थक चुके थे पैदल चलते चलते। वो तुरंत ही कहते हैं मुझे यह कहना ही होगा कि हेवन ह्यूमन मेंशन की प्रेजेंट टाइम की पावर के साथ मुझे डर है कि ये अब एशियन डिवाइन रियलम के साथ कॉम्पीट नहीं कर सकता। यदि हम अपने ट्रम्प कार्ड का यूज नहीं करते तो ये एशियन डिवाइन रियलम के कहीं भी आसपास नहीं होगा। ईबुयुन यहाँ पे काफी शांत लग रहा होता, हालांकि वो गुस्से में था, लेकिन आखिरकार प्रेजेंट टाइम का मामला यही था कि heaven human mansion Asian divine realm के बीच एक बड़ा डिफरेंस है जो कि बैटल पावर का है। तभी वो तुरंत ही कहता है मुझे लगता है कि हमें ताइक्सू को इंटरफेयर करने देना चाहिए, क्योंकि टारगेट एक ही है तो अलायंस में शामिल होना कोई बुरी बात नहीं। साथ ही क्वीन बहुत ब्यूटीफुल है, एक दिन मैं उस लड़की को हासिल कर ही लूंगा। आखिरकार इतने स्वादिष्ट फल का स्वाद तो मैं भी चखना चाहता हूँ। ऐसा कहते हुए वो होंठ चाटते हुए यहाँ पे हंसने लगा होता है। तभी भी यूं तुरंत ही कहता है अगर आप ताइक्सू के साथ सेना में शामिल होना चाहते हैं तो मुझे लगता है कि हम सभी को ताइक्सू द्वारा कंट्रोल किया जाएगा, भले ही हम सेना में शामिल ही होना चाहते हैं, ये अभी भी हमारे लिए सबसे अच्छा टाइम नहीं है। बीयून ने सीधे इस थॉट को निग्लेक्ट कर दिया होता है, वो इसके साथ एग्री नहीं था। हालांकि बीयून की पावर टॉप टेन स्पिरिट किंग्स में स्ट्रांग नहीं थी, लेकिन जब वो बात करता था तो वो काफी सोच समझ के करता था और कोई भी उसे बीच में नहीं रोकता था, क्योंकि अगर बीयून ने कोई डिसीजन लिया है तो बहुत हद तक चांसेस होते थे कि वो सही ही होंगे। साथ ही बीयून के डिसीजंस के लिए नहीं होता तो हेवन ह्यूमन मेंशन इस लेवल तक कभी नहीं पहुंच पाता। और बीयून की कुशलता को देखकर ही सभी स्पिरिट किंग्स उसे फुल रिस्पेक्ट देते थे। और ये सुनकर सभी लोग अपना सिर हिला देते कि अगर वो सेना में शामिल होते हैं तो वे और भी ज्यादा रिबेल होंगे और आसानी से पहल करने पे उन्हीं का ही नुकसान होगा। इसलिए वो तुरंत ही कहते हैं अब हम कोई भी डिसीजन नहीं ले सकते, सब कुछ मास्टर की मर्जी से ही होगा। टेन स्पिरिट किंग एक दूसरे को देख रहे होते हैं और सभी एक ही साथ अपना सिर हिला देते हैं। साथ ही क्योंकि अब जॉन फिर से अपेयर हुआ था तो यह साबित हो चुका था कि अभी भी योहानस का जो रेनकार्नेशन है वो जिंदा है।
और मरा नहीं है। अब इसे गॉड के द्वारा ही कंट्रोल किया जा सकता है, क्योंकि एशियन डिवाइन रियलम में सेफ़ लौटने के बाद स्पिरिट किंग को नहीं पता था कि वो उसे कैसे पकड़ पाएँगे, क्योंकि जान से निपटने के लिए पहले इन्हें एशियन डिवाइन रियलम से निपटना था। हालाँकि टेन स्पिरिट किंग डिस्क पर होते हैं, हर एक ने अपने अपने फ्लोर पर अपने आप को सजा रखा होता है और उन्होंने एक साथ अपने हाथों की फॉर्मेशन को क्रिएट करके एजियो लाइट को कंडेंस करना शुरू कर दिया होता है और अगले ही पल टेन एजियो लाइट सीधे ही एक फॉर्मेशन के साथ डिस्क के साथ सेंटर में फ्यूज हो जाती है और एजियोर फॉग के बॉल में बदल जाती है। ये धुएँ की बॉल किसी जीवित चीज़ की तरह चटपटा रही होती है और एक पल के इंतज़ार के बाद इससे एक एजोर फिगर धीरे धीरे उभरती है। और अगर जोयान इस समय इस फिगर को देख सकता तो वो तुरंत ही इसका अंदाज़ा लगा लेता, क्योंकि ये नीली फिगर वो थी जिसे जान ने कैओस गॉड रियलम में देखा था। लेकिन ये फिगर काफ़ी वीक लग रही थी, साथ ही पूरी तरीके से कंडेंस भी नहीं लग रही थी। साथ ही अगर जोयान इसे देखता तो अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं होता, क्योंकि बुनियादी जो स्पेशलिटीज थी वो बिल्कुल एकदम समान होती हैं। बेशक पूरे कैओस गॉड रियलम में जो एजोर फिगर है वो बेतहाशा है और बहुत सारी हैं और सभी एक जैसी दिखती हैं, लेकिन अगर अन्य लोग जो यान के जैसे ही हैं तो ये जो एजोर फिगर है ये ढकने के लिए केवल एक मुखौटा है। जिसके बाद एक आवाज़ आती है, तुम्हें क्या हो गया? ये जो आवाज़ होती है एकदम लेजेंडरी होती है, जो सुनकर हेवन वन मेंशन के सभी लोग तुरंत ही कहते हैं, मेरे मास्टर रेनकार्नेशन फिर से अपीयर हुआ है, लेकिन अब ये एशियंट डिवाइन रियलम द्वारा प्रोटेक्टेड है और हेवन ह्यूमन मेंशन की प्रेजेंट टाइम की पावर के साथ मुझे डर है कि हम उनका सामना नहीं कर पाएँगे। नए एम्परर के तौर पर फूजिंग बोलने वाला सबसे पहला पर्सन होता है, जो देखकर ये तुरंत ही कहती है जोर फिगर कचरे का एक ग्रुप, एक बार जब वो दिखाई देंगे तो हमें हर कीमत पे उसे मारने की ज़रूरत थी। एजोर फिगर की जो लेजेंडरी वॉइस होती है उसे हर कोई सुन सकता था, जो सुनकर वो तुरंत ही कहते हैं हाँ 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 गॉड। सभी लोग अपना सिर तुरंत ही नीचे करके हिला देते हैं। तभी आवाज़ फिर से आती है, ताइक्सू ने सेनेक्सी पर अटैक कर दिया है, हम एशियन डिवाइन रियलम को डिस्ट्रॉय करने के लिए उनके साथ जुड़ सकते हैं। मतलब वो फिगर नहीं कहती, ये फूजिंग कहता है, गॉड आप क्या सोचते हैं? जो देखकर वो एजियोर फिगर तुरंत ही कहती है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन सा मेथड फॉलो कर रहे हैं, हर कीमत पे यो हाइनेस के रेनकार्नेशन को मार दो, अगर आप फेल होते हैं तो मैं आप सभी की सोल को छीन लूँगा। एजोर फिगर की जो वॉइस होती है वो बिना रुके निकल रही होती है, जो सुनकर ये लोग तुरंत ही कहते हैं हाँ हाँ गॉड। टेन स्पिरिट किंग्स की जो फिगर होती है वो कांप गई होती है, जिसके बाद वो फिगर तुरंत ही कहती है मैजिकल पिल्स आपकी मदद कर सकती हैं, लेकिन याद रखिए चाहे कुछ भी हो आपको योहानिस के रेनकार्नेशन को मारना ही होगा। एजोर फिगर ने बोलना खत्म किया होता है और टेन स्पिरिट किंग्स के पास टेन गोलियाँ आ चुकी होती हैं। उनके हाथों में हर एक के हाथों में एक एजोर पिल होती है जो एनर्जी से भरी हुई होती है, जिसके बाद टेन स्पिरिट किंग तुरंत ही कहते हैं इस गिफ्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सीनियर गॉड। इनकी आँखें चमक रही होती है। इसके अलावा यहाँ के जो टेन ट्रेजर थे इनके लिए काफी उम्मीद थी। वो तुरंत ही कहते हैं मुझे उम्मीद है तुम ये कीमती चीज़ अब बर्बाद नहीं करोगे। जिसके बाद अचानक ही कुछ लाइट्स और ग्लो होती हैं और इस लाइट में अजीब से फ्लक्चुएशन होते हैं। कुछ अलग अलग टाइप के वेपन और ट्रेजर्स होते हैं और तुरंत टेन स्पिरिट किंग्स अपने अपने हाथों को आगे बढ़ाते हैं। जिसके बाद वो तुरंत ही कहते हैं, अब जब हमारे गॉड की इजाज़त है तो हम संकोच नहीं करेंगे। एशियन डिवाइन रियलम को डिस्ट्रॉय करने के लिए हम ताइक्सू वर्ल्ड के साथ एकजुट होकर फाइट करेंगे। फूजिंग की जो आवाज़ होती है एकदम गहरी होती है। फाइटिंग गॉड अलायंस की इस जर्नी में एशियन डिवाइन रियलम और क्वीन के लिए उसकी जो नफरत थी पूरी तरीके से आसमान तक पहुंच चुकी होती है। वो एशियन डिवाइन रियलम को जल्द से जल्द डिस्ट्रॉय करना चाहता था और उसके लिए ताइक्सू के साथ शामिल होना चाहता था। इस टाइम पे बियून भी अपना सिर हिला लेता लेकिन उसकी भौहें चढ़ी हुई होती, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा होता कि लेकिन लेकिन फूजिंग बीयून की तरफ अपना सिर हिलाता है। वो तुरंत ही कहता है, बीयून गॉड ने इसकी मंजूरी दे दी है, क्या अब भी आपको कोई आपत्ति है? फूजिंग सीरियसली पूछता है क्योंकि वो नहीं चाहता था कि बीयून उनकी पीठ पीछे कुछ करे। जो देखकर बीयून तुरंत ही कहता है, अब जबकि heaven human mansion Asian divine realm के साथ कॉम्पीट नहीं कर सकता तो मुझे भी लगता है कि ताइक्सू के साथ शामिल होना ही इकलौता ऑप्शन होना चाहिए। और आपने यह भी सुना कि गॉड ने भी यो हाइनेस के रेइनकार्नेशन को हर कीमत पे मारने का ऑर्डर दिया है, तो अब कोई और दूसरा विकल्प नहीं हो सकता। हालांकि बीयून इस चीज के लिए रेडी नहीं होता, लेकिन उसके पास कोई ऑप्शन नहीं होता क्योंकि सभी स्पिरिट किंग्स का प्रेशर उसके ऊपर होता है। सभी के सभी स्पिरिट किंग भी उनकी तरफ देख रहे होते हैं क्योंकि ऐसा लग रहा होता है यह कोई बड़ी बात नहीं। यहाँ के मोस्ट ऑफ द डिसीजंस बीयून के साथ ही लिए जाते हैं और बीयून के लास्ट थॉट के बाद ही ये लोग किसी चीज को फॉलो करते हैं। यानी कि बीयून की राय अभी भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। तभी बीयून तुरंत ही कहता नहीं, लेकिन अगर ताइक्सू के साथ हम सेना में शामिल होते तो मेरे हिसाब से सिचुएशन केवल यही होगी कि हमें ताइक्सू द्वारा कंट्रोल किया जाएगा और अगर सिचुएशन बदलती है तो सबसे ज्यादा नुकसान हेवन ह्यूमन मेंशन को ही होगा। और एक विराम के बाद जब वो धीरे से बोला होता है कि सबसे ज्यादा नुकसान हेवन ह्यूमन मेंशन का ही होगा और उसे ही डिस्ट्रॉय किया जाएगा, तो सभी लोग भी उनकी तरफ देखते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं, तुम्हारा मतलब है कि अगर हम ताइक्सू के साथ सेना में शामिल होंगे तो हमारे विनाश का खतरा हमारे ऊपर होगा। फूजिंग की आंखें सिकुड़ चुकी होती है और बाकी के सभी स्पिरिट किंग की आंखें भी। हालांकि ताइक्सू ने अब सेनेक्सी पर अटैक शुरू कर दिया था, लेकिन इसके अलावा वास्तव में कुछ हद तक सेनेक्सी के साथ उनकी फाइट स्टार्ट नहीं हुई थी। साथ ही अगर वो एशियन डिवाइन रियलम पर अटैक करना शुरू कर देते हैं ताइक्सू के साथ मिलकर, तो ये सीधे तौर पर ताइक्सू वर्ल्ड और सेनेक्सी वर्ल्ड के खिलाफ फाइट मानी जाएगी, जिसका लीडरशिप या leading power house heaven human mansion होगा जो उन्हें लीड कर रहा है। इसीलिए सबसे पहले जिसे फोड़ा जाएगा वो भी हेवन ह्यूमन मेंशन ही होगा। साथ ही भी तुरंत ही कहता है, और एक बार अगर हम ताइक्सू के साथ शामिल हो जाते हैं तो इसके बाद हम एकदम निष्क्रिय हो जाएंगे, जबकि ताइक्सू के बॉडी से एकदम एक्टिव। हम अपने डिसीजंस नहीं ले सकते, हमें केवल उनके डिसीजंस को ही फॉलो करना होगा। और अगर एक गलत कदम उनके द्वारा लिया गया तो फिर हर एक स्टेप गलत होगा। हमारे पास शायद फिर फाइट बैक करने का ऑप्शन भी ना हो, ना ही खुद को पीछे धकेलने का। सभी की मुट्ठियां जकड़ी हुई होते हैं, हाथ ऊपर उठे हुए होते हैं। सभी लोग इस बात को समझते थे कि हेवन ह्यूमन मेंशन के साथ कॉम्पीट करने के लिए अभी भी वो पर्याप्त पावरफुल नहीं थे और ये पावर बहुत स्ट्रॉन्ग से बहुत दूर थी। और भी ने जो कहा वो बिल्कुल सच भी है, जल्दबाजी में काम करना वास्तव में गलत होगा।
आखिरकार ये टाइम वास्तव में टाइम से पहले था हेवन ह्यूमन मेंशन की सिचुएशन के साथ। वो क्या उसका फायदा उठा सकते हैं और सेना में शामिल होना है उनके लिए ये अच्छा ऑप्शन नहीं। इसलिए बियून की बात सुनने के बाद तियान सून भी शांत हो गया होता है और बियून की बात से वो एग्री लग रहा होता है। तभी फूजिंग तुरंत ही कहता है लेकिन अगर हम सेना में शामिल नहीं होते तो मुझे डर है। ऐसा कहते उसकी भौहें खड़ी हो गई होती है। हालांकि वो हेवन ह्यूमन मेंशन का नया लीडर था, लेकिन वो एक ऐसा पर्सन नहीं था जिसका अपना रास्ता है। वो हेवन ह्यूमन मेंशन में इकलौता ऐसा पर्सन नहीं है, वो सभी के डिसीजंस को फॉलो करता है और ठीक इसी वजह से हेवन ह्यूमन मेंशन आज तक स्टेबलेस है। और अगर ये इस थॉट के लिए नहीं होता कि योहानिस ने अपनी डेथ से पहले उन्हें हैवीली इंजर्ड कर दिया था और उनकी पावर को सील कर दिया था, तो अब तक का सबसे powerful clean ancient divine realm नहीं बल्कि हेवन ह्यूमन मेंशन होता। तभी वो तुरंत ही कहता है गॉड ने साफ तौर पर नहीं कहा कि हमें समस्या का समाधान कब करना है और कैसे करना है। अभी भी टाइम नहीं आया है तो हमें जल्दबाजी करने की कोई जरूरत नहीं और मौत का जोखिम उठाना बिल्कुल सही ऑप्शन नहीं। मुझे लगता है कि अभी टाइम अच्छा नहीं है तो हमारी ताकत को आगे बढ़ाया जा सकता है। हो सकता है कि कुछ टाइम बाद हम इसे करने में कैपेबल हों, इसीलिए टाइम रहते जितना ज्यादा हो सके हमें अपनी पावर को गैदर करना चाहिए और फ्यूचर में और ज्यादा स्ट्रांग होना चाहिए, जिसके बाद हम ताइक्सू के साथ सेना में शामिल हो सकते हैं। और अगर वास्तव में ब्रदर तियानसून और निंग याओ भी गॉड इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू कर सकते हैं तो सिचुएशन बदल जाएगी। भी उनकी नजर तियानसून और निंग याओ पर पड़ती है। हालांकि फूजिंग की ताकत इमॉर्टल लेवल के गॉड इमॉर्टल लेवल तक पहुंच चुकी थी, लेकिन आखिरकार टेन स्प्लिट किंग्स में वो इकलौता था। इसके अलावा निंग याओ और तियानसू लॉन्ग टाइम से ninth step emperor immortal level पर थे और उनकी पावर गिरने के बाद ये कभी भी वापस से बढ़ नहीं पा रही थी और वो गॉड इमॉर्टल लेवल के दायरे को छू नहीं पा रहे थे। यहाँ तक कि बेसिक एम्परर तियान जैंग के साथ भी फाइट नहीं कर पा रहे थे, जो उनके सामने एक टाइम पे केवल एक एम्परर इमॉर्टल था, वो भी उनसे ज्यादा पावरफुल हो चुका था। ऐसा लग रहा था कि योहानिस के गिरने के बाद सेनेक्सी ने पूरी तरीके से इन लोगों को निग्लेक्ट कर दिया था और इनकी बॉडी में वर्ड कुई को देना रोक दिया था। वो तुरंत ही कहते हैं हम सभी को सेनेक्सी द्वारा त्याग दिया गया है, इसलिए फिर से इमॉर्टल गॉड लेवल को ब्रेक थ्रू करना मुश्किल होगा। तियानसुन काफी देर कोशिश कर रहा था, लेकिन फिर भी वो गॉड इमॉर्टल को छू नहीं पाया, जिससे वो समस्या को समझ गया होता कि उसके पास वर्ड कोई नहीं है। जो देखकर निंग याओ तुरंत ही कहता है फिर हमें सेनेक्सी को मतलब वही उन कहता है कि हमें सेनेक्सी को छोड़ने का इरादा करना होगा, हमें एक ऐसा वर्ड खोजना होगा जिसकी सिचुएशन काफी कैओस हो, हम वहां जाकर गॉड इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू कर सकते हैं। जो सुनकर निंग याओ तियानसुन तुरंत ही अपने समय फूजिंग की तरफ देखते हैं और तुरंत ही कहते हैं कि हम सेनेक्सी से बाहर जा सकते हैं। तो चलो गाइस, इसी के साथ ये एपिसोड अब यहीं एंड करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि क्या ये वास्तव में सेनेक्सी वर्ल्ड के बाहर जा पाएंगे, क्या इनके पास कोई तरीका है या नहीं। तो bye bye family, good afternoon, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड पे।